वीडियो में मैं आपको 299 के प्राइम फेक्टर से निकालना सिखाऊंगा प्राइम फेक्टर निकालने से पहले आपको पता होना जरूरी है कि प्राइम नंबर्स क्या होते हैं नमबर जो 1 से डिवाइड हो या फिर खुद अपने आप से डिवाइड हो क्या कहलाते हैं प्राइम नमबर कहलाते हैं 2,3,5,7 and so होनी कुछ प्राइम नमबर लिख दिए मैंने फिर इसके बाद 2,99 के मैं प्राइम फेक्टर से निकालूंगा प्राइम फेक्टर निकालने से पहले आपको फेक्टर निकालना चाहिए अगर आप फेक्टर निकाल ले गए तो प्राइम फेक्टर हमें अपने आप पता चल जाएंगे 13,23 exactly the 299 होता है तो 2310 exactly the 23 फ़िर इन फेक्टर में से जो भी आपके प्राइम नंबर है उनको select कर लिजे तो मेरे 13 and 23 दोनों ही प्राइम नंबर है इन प्राइम नंबर को फिर आपको से multiply करा जाता है कराने के बाद आपको result हमेशा क्या मिलेगा जिसका आपको prime factor निकालना तो वही result है मैंने 39 x 23 किया तो मुझे 299 मिला इसके prime factors फिर क्या बन गए 39, 23, 299 की prime factors हुए